Audio Jungle.
Hello friends, मैं हूं किरण और आप सभी को आपकी अपनी चैनल Kiran official vlog में एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, महिलाएं जब प्रेग्नेंट होती है तो उन लोग के मन में बहुत ज़्यादा सवाल होने लगते हैं। उन लोग के मन में हर चीज़ जानने की जिज्ञासा होती है। उनके मन में सबसे ज़्यादा जिज्ञासा ये होती है कि उनके घर में पल रहा बच्चा लड़का है या लड़की है। ये हर प्रेग्नेंट महिलाओं के मन में ये जिज्ञासा होती है। उन लोग ये जानना चाहते हैं कि उन्होंने babyboy को कंसीव किया है या babygirl को कंसीव किया है। ये हर प्रेग्नेंट महिलाएं जानना चाहती है। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग ये बात करेंगे कि pregnency के दौरान प्रेग्नेंट महिलाएं अपने प्रेगनेंसी किट से कैसे पता करें कि उनके घर में पल रहा बच्चा लड़का है या लड़की है। न तो फ्रेंड्स, ये जानने के लिए मेरे साथ इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा। और अभी तक आपने चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दे। और साथ ही साथ फ्रेंड्स, आपको अगर वीडियो अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर जरूर करिएगा। और अभी तक आपने चैनल का बेल आइकन को नहीं दबाया तो जल्दी से पहले चैनल का बेल आइकन को जरूर दबा दे, जिससे मेरी जितनी भी अगले आने वाली वीडियो होगी उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगी। फ्रेंड्स, महिलाएं जब प्रेग्नेंट होती है और उस दौरान प्रेग्नेंट महिलाओं के मन में बहुत ज़्यादा सवाल होने लगते हैं। उन लोग के मन में ये जानने की जिज्ञासा बहुत ज़्यादा होती है कि उनके घर में पल रहा बच्चा लड़का है या लड़की है। ये हर प्रेग्नेंट महिलाओं के मन में होती है। फ्रेंड्स, जब मैं प्रेग्नेंट थी तो मेरे मन में भी ये सवाल उठते थे, क्योंकि फ्रेंड्स ये सवाल उठना नेचुरल है। हर प्रेग्नेंट महिलाओं के मन में ये सवाल उठते ही है फ्रेंड्स, चाहे उनकी पहली pregnency हो या दूसरी pregnency हो या तीसरी pregnency हो, उनकी कोई भी pregnency हो, लेकिन उनके मन में ये सवाल तो होता ही है कि उन्होंने कौन से बेबी को कंसीव किया है, babyboy को कंसीव किया है या babygirl को कंसीव किया है। क्योंकि फ्रेंड्स, ये बात मुझे भी पता है, क्योंकि जब मैं प्रेग्नेंट थी और मेरी ये पहली pregnency, तभी मेरे मन में ये जिज्ञासा थी कि मेरा होने वाला बच्चा क्या होगा, मैं, मैंने जिस बच्चे को कंसीव किया है वो babyboy होगा या babygirl होगी। ये मेरे मन में भी उत्सुकता होती थी। जबकि मेरी ये पहली pregnency थी तब भी मेरे मन में ये सवाल उठते थे। जब पहली pregnency में ही प्रेग्नेंट महिलाओं को ये जिज्ञासा होती है कि उनके घर में पल रहा बच्चा क्या हो, क्या लड़का, उनको लड़का होगा या लड़की होगी, ये जब पहली pregnency में ही ये जिज्ञासा होती है तो आप भी समझ जाएंगी कि दूसरी और तीसरी pregnency में होना तो नेचुरली है। क्योंकि फ्रेंड्स, अगर प्रेग्नेंट महिलाओं का पहले से एक babyboy हो तो वो लोग नेचुरली चाहेगी कि उनकी एक babygirl हो, और जिनकी पहले से ही एक babygirl हो तो वो भी नेचुरली चाहेंगे कि उनका एक babyboy हो। क्योंकि फ्रेंड्स, हर कोई चाहता है, हर फैमिली मेम्बर चाहता है, और यहाँ तक कि माँ भी चाहती है कि उनको दोनों संतान मिले, और उनको babyboy का सुख भी मिले और babygirl का भी सुख मिले। ये हर प्रेग्नेंट महिलाएं चाहती है। प्रेग्नेंट महिलाएं तो चाहती है, साथ ही साथ उनके हर फैमिली मेम्बर भी ये चाहते हैं कि उनके घर में राजकुमार भी आए और राजकुमारी भी आए। तो इसीलिए फ्रेंड्स, हर प्रेग्नेंट महिलाओं के मन में ये जिज्ञासा होती है कि उन, उनका होने वाला संतान क्या है।
तो फ्रेंड्स, आज ये वीडियो में उन्हीं प्रेग्नेंट महिलाओं की मन की उत्सुकता को दूर करने के लिए ये वीडियो बनाई हूँ। मेरे इस वीडियो का मतलब लड़का और लड़की में भेदभाव करना बिल्कुल ही नहीं है, क्योंकि फ्रेंड्स लड़का और लड़की में कभी भेदभाव करना भी नहीं, और फ्रेंड्स लड़का और लड़की दोनों एक समान होते हैं। तो फ्रेंड्स कभी भी लड़का लड़की में भेदभाव नहीं करने भी फ्रेंड्स कभी भी लड़का लड़की में भेदभाव नहीं करती हूँ। और क्यों करना फ्रेंड्स, लड़का और लड़की दोनों एक समान है। फ्रेंड्स लड़का और लड़की में कभी भी भेदभाव करनी भी नहीं चाहिए और मैं भी कभी नहीं करती हूँ लड़का लड़की में मैं भी कभी भेदभाव नहीं करती हूँ। जिन प्रेग्नेंट महिलाओं के मन में बहुत ज़्यादा उत्सुकता होती है उन प्रेग्नेंट महिलाओं की मन की उत्सुकता को मैं थोड़ी शांत कर पाऊँ, इसीलिए सिर्फ मैं ये वीडियो बनाई हूँ। तो फ्रेंड्स आज हम लोग बात करेंगे कि pregnency के दौरान प्रेग्नेंट महिलाएं अपनी प्रेगनेंसी किट से कैसे पता करें कि उनके गर्भ में पल रहा बच्चा लड़का है या लड़की है। जब तक महिलाएं अपना प्रेगनेंसी टेस्ट नहीं करती है तब तक कोई भी महिलाएं कंफर्म नहीं बता सकती वो प्रेग्नेंट है या नहीं है, वो कोई भी नहीं बता सकता है फ्रेंड्स। तो इसीलिए फ्रेंड्स महिलाएं जब प्रेग्नेंट होती है तो वो अपना प्रेगनेंसी टेस्ट घर में ही करती है। उस दौरान प्रेग्नेंट महिलाएं अपना प्रेगनेंसी टेस्ट करती है। फ्रेंड्स ज़्यादातर प्रेग्नेंट महिलाएं अपनी प्रेगनेंसी टेस्ट अपने घर में ही करती है और आजकल तो मार्केट में बहुत सारे प्रेगनेंसी टेस्ट करने के लिए किट्स निकले हैं। जब महिलाओं का पीरियड डेट गैप होता है उस दौरान महिलाएं प्रेगनेंसी टेस्ट करती है अपनी प्रेगनेंसी कंफर्म करने के लिए। उस दौरान प्रेग्नेंट महिलाएं जब अपना प्रेगनेंसी टेस्ट करती है और आप जब प्रेगनेंसी टेस्ट करती हैं तो उस दौरान आप मॉर्निंग का यूरिन से टेस्ट करेंगी तो उससे अच्छा रिजल्ट मिलता है फ्रेंड्स। उससे आपको कंफर्म पता चल जाता है कि आप प्रेग्नेंट है या नहीं है। प्रेगनेंसी किट्स में अगर आप प्रेग्नेंट है तो उसमें दो लाइन बनते हैं और अगर आप प्रेग्नेंट नहीं है तो उसमें सिर्फ एक ही लाइन बनते हैं। फ्रेंड्स अब आप सोच रहे होंगे कि लाइन तो दो ही बनती है तो इससे कैसे पता चलेगा कि गर्भ में पल रहा बच्चा लड़का है या लड़की है। जब आप प्रेगनेंसी टेस्ट करती है और उस दौरान जब वो टेस्ट किट्स में दो लाइन बनते हैं तो प्रेगनेंसी किट्स में अगर दो लाइन बनी हो और दोनों लाइन पूरी डार्क कलर की बनी हो, दोनों लाइन पूरा रेड दिखाई दे रहा है आपको, दोनों लाइन डार्क कलर का है तो माना जाता है कि गर्भ में पल रहा बच्चा लड़का है। और वहीं फ्रेंड्स फ्रेंड्स प्रेगनेंसी किट्स में अगर दो लाइन बनी हो, एक लाइट लाइन बनी है और एक डार्क लाइन बनी है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप प्रेग्नेंट नहीं है, इसका मतलब भी ये है कि आप प्रेग्नेंट है। क्योंकि फ्रेंड्स कभी कभी क्या होता है डार्क लाइन बनती है और एक लाइट लाइन बनती है। तो फ्रेंड्स प्रेगनेंसी किट्स में अगर लाइट लाइन बनी हो तो ये माना जाता है कि गर्भ में पल रहा बच्चा लड़की होती है। क्योंकि फ्रेंड्स ये ज़्यादातर प्रेग्नेंट महिलाओं में भी देखा गया है जिन्होंने babyboy को जन्म दिया है, उसमें अगर दोनों डार्क कलर की लाइन बनी हो तो ये माना जाता है कि गर्भ में पल रहा बच्चा लड़का होता है। वहीं फ्रेंड्स प्रेगनेंसी किट्स में अगर एक लाइन डार्क हो और एक लाइन लाइट हो तो ये माना जाता है कि गर्भ में पल रहा बच्चा लड़की है। ये मेरे साथ भी हुआ था, मैंने भी ये एक्सपीरियंस किया है। जब मेरा पीरियड डेट मिस हो गया था तो मेरी पीरियड डेट मिस होने के दस दिन बाद में जब मैं अपना प्रेगनेंसी टेस्ट की थी तो उस दौरान नो ही लाइन थे वो डार्क लाइन बने। तो फ्रेंड्स ये मेरे साथ मैच हुआ। मेरी प्रेगनेंसी के दौरान मैंने जो टेस्ट किया था वो किट्स मैं आप लोग को इस वीडियो में ज़रूर दिखाऊंगी, तो वो आप देख सकती हैं। फ्रेंड्स मुझे जब पता चला था मैं प्रेग्नेंट हूँ और जब मैंने कंफर्म किया था उस दौरान प्रेगनेंसी जो किट्स था उसका मैंने फ़ोटो क्लिक किया था। मैं इस वीडियो में आपको अपनी प्रेगनेंसी किट्स भी दिखा दूंगी, वो आप ज़रूर देखिएगा, उससे आपको भी पता चल जाएगा कि मेरी प्रेगनेंसी के दौरान ये सिम्टम मुझ में मैच हुआ था। लेकिन फ्रेंड्स आपका babyboy होगा या babygirl होगी ये कंफर्म पहले कोई भी नहीं बता सकता है। ये कंफर्म तो आपकी डिलीवरी के बाद ही आपको पता चले आपका babyboy होगा या babygirl होगी, ये आपकी डिलीवरी के बाद ही आपको कंफर्म होगा। जब मैंने अपना प्रेगनेंसी टेस्ट किया था तो मैंने भी वो फ़ोटो क्लिक करके रखा था। मैं भी ये जानना चाहती थी कि मतलब मेरी प्रेगनेंसी के दौरान ये सिम्टम मैच होगा या नहीं होगा। तो फ्रेंड्स मेरे साथ मैच हो गया, इसीलिए मैं इस वीडियो में आप लोग को वो सारी चीज़ें मैं आप लोग को बता रही हूँ। और जो दूसरा सिम्टम है वो है फ्रेंड्स फ्रेंड्स प्रेगनेंसी के दौरान प्रेग्नेंट महिलाओं के घर में जब babyboy होता है तो वो हमेशा पेट के निचले हिस्से में होता है और जब babygirl होती है वो पेट के ऊपरी हिस्से में होती है। ये भी फ्रेंड्स ज़्यादातर प्रेग्नेंट महिलाओं में देखा भी गया है जिन प्रेग्नेंट महिलाओं ने babyboy को जन्म दिया है। और फ्रेंड्स ये मेरी प्रेगनेंसी के दौरान भी मुझ पे मैच हुआ था। जब मैं प्रेग्नेंट थी तो मेरा बच्चा हमेशा पेट के निचले हिस्से में ही मेरा बच्चा रहता था। मुझे ज़्यादातर अपने बच्चे की हलचल पेट के निचले हिस्से में ही महसूस होती थी। पेट के ऊपरी हिस्से में मुझे मेरे बच्चे की हलचल मुझे उतनी महसूस नहीं होती थी। तो फ्रेंड्स ये मेरे साथ मैच हुआ। तो हो सकता है फ्रेंड्स आपकी प्रेगनेंसी में भी ये सिम्टम मैच हो जाए। babyboy होने की जो तीसरी सिम्टम है वो है फ्रेंड्स प्रेगनेंसी के दौरान प्रेग्नेंट महिलाओं को मॉर्निंग सिकनेस बहुत कम होना। फ्रेंड्स प्रेगनेंसी के दौरान प्रेग्नेंट महिलाओं को मॉर्निंग सिकनेस बहुत कम हो रहा है। कितनी प्रेग्नेंट महिलाओं में मॉर्निंग सिकनेस ना की बराबर होती है, उन लोग को मॉर्निंग सिकनेस होती ही नहीं है। और किसी किसी प्रेग्नेंट महिलाओं में हल्की फुल्की मॉर्निंग सिकनेस होती है और कितनी प्रेग्नेंट महिलाओं में बहुत ज़्यादा मॉर्निंग सिकनेस होती है। तो जिन प्रेग्नेंट महिलाओं को मॉर्निंग सिकनेस बहुत कम होती है, हल्की फुल्की उनको मॉर्निंग सिकनेस होती है या फिर उनकी उनको नाक के बराबर मॉर्निंग सिकनेस होती है, तो ये माना जाता है कि घर में पल रहा बच्चा लड़का होता है। और वहीं फ्रेंड्स प्रेगनेंसी के दौरान प्रेग्नेंट महिलाओं को मॉर्निंग सिकनेस बहुत ज़्यादा होती है, उन लोग को बहुत ज़्यादा मॉर्निंग सिकनेस फील होती है, तो ये माना जाता है कि गर्भ में पल रहा बच्चा लड़की होती है। तो फ्रेंड्स ये सिम्टम भी मेरे साथ मैच हुआ। कभी कभार मुझे ऐसी मॉर्निंग सिकनेस फील होती थी, लेकिन ज़्यादातर मुझे मॉर्निंग सिकनेस फील नहीं हुआ था। तो फ्रेंड्स ये सिम्टम मेरे साथ मैच हुआ। ये ज़्यादातर प्रेग्नेंट महिलाओं में देखा गया है। जिन प्रेग्नेंट महिलाओं ने पहले से babyboy को जन्म दिया है उन प्रेग्नेंट महिलाओं में ये symptom ज़्यादातर देखा गया है। और फ्रेंड्स हमारी जितनी भी आसपास की दादी नानी लोग हैं वो लोग ये सिम्टम को ज़्यादातर मानती है। हमारी जितनी भी आसपास की दादी नानी लोग होती है वो ज़्यादातर ये सिम्टम प्रेग्नेंट महिलाओं में देखती है तो वो फट से बता देती है कि उनका होने वाला बच्चा क्या होगा। ये क्योंकि फ्रेंड्स उन लोग का तजुर्बा होता है, वो लोग पहले से ही अनुभव कर रही है, वो लोग पहले से ही देखते आ रही है और कितनी प्रेग्नेंट महिलाओं को वो लोग देख चुकी है और कितनी प्रेग्नेंट महिलाओं को ये बता चुकी होगी, इसीलिए वो लोग प्रेग्नेंट महिलाओं को देखने के साथ ही बता देती है। जो पास की दादी थी वो मेरी pregnency के दौरान भी ये सारे सिम्टम मुझ में देख के बताती थी कि तुम्हारा बेटा ही होगा। तो फ्रेंड्स सच में मेरा बेटा हुआ, वो जो जो सिम्टम मुझ में बताई थी वो सारी सिम्टम मुझ में मैच हुआ। फ्रेंड्स इस वीडियो में मैंने तीन सिम्टम में आप लोग को बताई हूँ। हो सकता है ये तीनों सिम्टम में कोई सिम्टम आपके साथ मैच हो जाए, या फिर ये भी हो सकता है कि ये सारी सिम्टम आपके साथ मैच हो जाए जो मेरी pregnency के दौरान मुझ में दिखाई दिया था। लेकिन फ्रेंड्स आपको ये याद रखना है कि हर प्रेग्नेंट महिलाओं की pregnency डिफरेंट होती है और प्रेग्नेंट महिलाओं में हार्मोनल चेंज होते हैं जिस जिस वजह से ये सारी सिम्टम दिखाई देते हैं। और प्रेग्नेंट महिलाओं में एक ही तरफ की सिम्टम नहीं दिखाई देते, ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स मेरी pregnency के दौरान ये जो सिम्टम दिखाया था वो मैंने सिर्फ आप लोग को बताया। फ्रेंड्स अगर मैं इस वीडियो से आपकी मन की जिज्ञासा को थोड़ी भी दूर कर पाई तो मुझे बहुत खुशी मिलेगी। फ्रेंड्स आपको ये सारी जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। और साथ ही साथ फ्रेंड्स आपकी pregnency के दौरान आपको कौन कौन सी सिम्टम दिखाई दे रहा है वो मुझे लिख के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। pregnency से रिलेटेड कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स नॉर्मल डिलीवरी के लिए आपको क्या क्या करनी चाहिए उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, उस, उससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। Bye bye and take care friends, नमस्ते।